हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपनी YouTube channel Motivation By DIKSHA में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ B.Ed 4th Sem के old paper की। मैंने सीसी फर्स्ट ऑलरेडी वीडियो पर अपलोड कर दिया है GenderSchoolandSociety का 2022 का paper मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, जिसे मैं आप लोगों को आई बटन पर भी प्रोवाइड कर दूंगी। अब हम बात करेंगे cc-2 के paper की, Educational Technology & ICT, यानी कि शैक्षिक तकनीकी और कंप्यूटर का paper. ये जो paper रहेगा आपका जुलाई 2019 का paper है और एक paper और शेयर करने करूंगी इसका ICT का है 2022 का paper. तो सबसे पहले हम 2019 का paper देख लेते हैं। ये आपका paper 3 घंटे का रहेगा, 75 नंबर का paper है। जब भी आपको paper मिलता है तो सबसे पहले आप उसमें निर्देश पढ़िए कि निर्देश दिए क्या हैं। तो इसमें नोट पढ़ते हैं हम। खंड आ में 14 प्रश्नों में से किन्हीं 11 प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। प्रत्येक जो प्रश्न रहेंगे वो 5 नंबर के रहेंगे। इनकी जो शब्द सीमा है वो 100 से 150 शब्द आपको लिखना है। फिर खंड बा का जो निर्देश रहेगा इसमें 4 प्रश्न दिए रहेंगे, 4 में से किन्हीं 2 प्रश्नों के उत्तर आपको लिखना है। प्रत्येक प्रश्न जो रहेंगे वो 10 नंबर के रहेंगे और इनकी जो शब्द सीमा रहेगी वो 300 से 400 शब्द की रहेगी। तो ये तो हो गई नोट। अब हम आते हैं खंड आ में। तो खंड आ में जैसा कि मैंने आपको बताया कि 14 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन करने हैं आपको अटेंड, 11 क्वेश्चन, और जो प्रत्येक क्वेश्चन पे 5-5 नंबर रहेंगे, जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन है कंप्यूटर का अर्थ एवं परिभाषा बताइए। Explain computer meaning and definition of computer. तो फ्रेंड्स, इसमें आप कंप्यूटर का फुल फॉर्म लिख सकते हैं, कंप्यूटर का डायग्राम बना सकते हैं, उसकी मीनिंग्स बता सकते हैं, इसके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं वो आप इसमें एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसके बारे में लिख सकते हैं। फिर सेकंड क्वेश्चन है कंप्यूटर की विशेषता। इसके कंप्यूटर की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, क्या इसके करेक्टरिस्टिक है, इसके बारे में आप लिख लीजिएगा। तीसरा क्वेश्चन है कंप्यूटर के गुण एवं दोष बताइए। चौथा क्वेश्चन है कंप्यूटर का वर्गीकरण, यानी क्लासिफिकेशन के आधार पर कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं। तो क्लासिफिकेशन के आधार पर कंप्यूटर 2 टाइप्स के होते हैं, बेस्ड ऑन वर्किंग और बेस्ड ऑन साइज। तो बेस्ड ऑन वर्किंग के आधार पर 3 होते हैं और साइज के आधार पर 4 होते हैं। फिर उसके बाद पांचवा क्वेश्चन है कंप्यूटर की पीढ़ियों को समझाइए। इसमें कंप्यूटर की जनरेशन बतानी है आपको, पूरी 5 जनरेशन बतानी है और इसमें आप जो भी जनरेशन लिखते हैं तो जनरेशन के सामने कि किस जनरेशन में किसका यूज किया गया उसके सामने आप उसकी पिक्चर्स क्रिएट कर सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर की मेमोरी, यानी कि जो memory primary memory and secondary memory में अंतर बताना है। तो मेमोरी के बारे में पूरा फ्लो चार्ट बना लीजिएगा कि मेमोरी 2 टाइप्स की होती है, primary memory and secondary memory. फिर प्राइमरी मेमोरी में कितने आते हैं, सेकेंडरी मेमोरी में कितने आते हैं, उसके बाद इनको एक एक करके आप इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं।
फिर अगला क्वेश्चन है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रकार बताइए, यानी कि इसमें टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में सबसे पहले बताइए कि इसकी मीनिंग क्या है, फिर इसके टाइप्स बताइए, अलग-अलग कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंप्यूटर वायरस और उसकी रोकथाम को समझाइए। तो कंप्यूटर वायरस क्या है और इसके क्या एडवांटेज हैं, क्या डिसएडवांटेज है, इनके बारे में आप इसको लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है विंडो की विशेषता बताइए। इसमें आप विंडो के बारे में बता सकते हैं कि विंडो होती क्या है, इनका क्या यूज होता है, इनके क्या करेक्टरिस्टिक होते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी का अर्थ एवं परिभाषा बताइए। मतलब जो इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है वो क्या है, इनकी मीनिंग्स बतानी है आपको, इनकी डेफिनेशंस को समझाना है। अगला क्वेश्चन है ग्यारहवा, इंटरनेट की विशेषता को समझाइए। इसमें इंटरनेट का क्या यूज होता है, इंटरनेट के कौन-कौन से बेनिफिट हैं, कौन-कौन से डिसएडवांटेज हैं, इनके बारे में आप इनको लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है। तो इसमें सिर्फ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ही पूछा है, तो आपको जितने भी सॉफ्टवेयर पता है कि सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है, इसमें टाइप्स ऑफ थ्री टाइप्स के हैं, तो इसमें आप अलग-अलग सॉफ्टवेयर को पहले समझाइए, उसके बाद जो पूछा है उसके बाद उसको लिख लीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है मल्टीमीडिया की अवधारणा को समझाइए। मल्टीमीडिया क्या है, ये हर बार एग्जाम में आया, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में ये पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है शिक्षा के क्षेत्र में पावर पॉइंट की यूटिलिटीज बताइए। पावर पॉइंट क्या है, तो पावर पॉइंट यानी जो होता है प्रेजेंटेशन के लिए बनाया जाता है, और इसमें पावर पॉइंट की आप पिक्चर्स बनाएंगे एग्जाम में तो बहुत अच्छा रहेगा। पिक्चर्स के माध्यम से हम बहुत अच्छे से उसको समझा भी सकते हैं, तो इस तरीके से आप इसको लिख लीजिएगा। तो ये तो हो गए आपके चौदह क्वेश्चन। तो चौदह में से जो क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से बन रहे हैं, ग्यारह क्वेश्चन उनको आप अटेंड कर सकते हैं। और जो भी क्वेश्चन लिख रहे हैं ना फ्रेंड्स कंप्यूटर के बारे में, तो कंप्यूटर में लिखिए जरूर, पर उसके साथ ही साथ आप हैंड वर्किंग यानी कि जो पिक्चर्स बना रहे हैं वो भी जरूरी है। इसमें पिक्चर्स जरूर बनाइए, तो इससे क्या होगा कि जो एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक करेगा तो उसको लगेगा कि आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में इसका नॉलेज है। फिर हम खंड बा की बात करें तो खंड बा में कितने क्वेश्चन दिए हैं, चार दिए हैं। चार में से कोई दो क्वेश्चन करना है आपको, जो इसमें से आपको बन सकते हैं, इसकी क्या उपयोगिता है। तो कंप्यूटर की पूरी हिस्ट्री बता देना, इसमें इनपुट आउटपुट जो भी चीज़ें आती हैं इसमें पूरा एक्सप्लेन कर देना, और इसकी यूटिलिटीज़ क्या है, इसके स्कोप क्या है, उनके बारे में बताना, मतलब इसका यूज़ कहाँ कहाँ होता है। फिर अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर के हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर को बताइए। हार्डवेयर क्या होते हैं, सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, इनकी डिटेलिंग्स को समझाइए। और इसका वीडियो है मेरे पास तो मैं आई बटन पर भी शेयर कर दूंगी, जिससे आप इसे पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑपरेटिंग सिस्टम का अर्थ बताइए। तो ऑपरेटिंग सिस्टम अभी पांच नंबर में भी दिया था, then ये दस नंबर में भी दे दिया है, तो मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत अच्छे से पढ़ के जाइएगा, तो ये जरूर आएगा ये क्वेश्चन एग्जाम में।
अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर सहायक अनुदेशन का अर्थ एवं परिभाषा लिखते हुए विशेषता बताइए। तो कंप्यूटर के बारे में बताना है। तो ये चार क्वेश्चन है, चार में से दो क्वेश्चन करना है जो आपको बहुत अच्छे से बन जाए। तो ये तो हो गया फ्रेंड्स हमारा 2019 का paper. अब हम देखने वाले हैं जून 2022 में किस तरीके से आपका paper आया था। paper का पैटर्न थोड़ा सा चेंज हो गया है। इसमें क्या कर दिया है कि पहले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं दिए जाते थे, लेकिन अब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए जाने लगे हैं। तो ये 2022 का paper हो गया आपका Educational Technology ICT का cc-2 का paper है। तीन घंटे का ही paper रहेगा ये, 75 नंबर का paper है। अब इसमें ये जो निर्देश है वो तीन भागों में डिवाइड कर दिया है। 2019 में इसने दो ही पार्ट बनाए थे, लेकिन 2022 में इनने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया है। प्रश्न तीन भाग में डिवाइड है, आ व सा। अब हम देखते हैं जो आ है, तो आ में इसने उन्हें क्या कर दिया कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रख दिया है, जिसमें प्रत्येक प्रश्न पर इन्होंने एक अंक डिवाइड कर दिया है। तो आज जो हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कवर करेंगे इसके मैं आप लोगों को आंसर भी शेयर करूंगी, क्योंकि कल जो मैंने paper अपलोड किया था बहुत से बच्चों को इसका आंसर नहीं बन रहा था फ्रेंड्स। तो आज मैं आप लोगों को आंसर भी बताऊंगी। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें दिया है, कंप्यूटर शब्द किस भाषा से लिया है। इनके ऑप्शन ये हैं लैटिन, इंग्लिश, फ्रेंच, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका लैटिन। जो कंप्यूटर शब्द है वो लैटिन भाषा से लिया है। Second question, second objective question देखते हैं। आधुनिक कंप्यूटर का पिता किसे कहा जाता है। इनके ऑप्शन है ए है ग्राहम बेल, चार्ल्स बेबेज, फिर दिया है मार्कोनी, राइट ब्रदर्स। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आधुनिक पिता के जो पिता माने, माने जाते हैं यानी कि कंप्यूटर के, वो हैं चार्ल्स बेबेज जी हैं। तीसरा क्वेश्चन है वो है जे वी एम। तो जे वी एम क्या है? इसके ऑप्शन है जावा वर्चुअल मशीन, सेकंड है जावा वर्चुअल मशीन, थर्ड है जे आर ई वर्चुअल मशीन और फोर्थ है जे आर ई वर्चुअल मशीन। तो इसका जो राइट आंसर है वो ए नंबर का आएगा। कुछ बच्चों ने शायद बी लगा के आ गए होंगे एग्जाम में, लेकिन इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो आएगा आपका Java virtual machine. Next question है पी आर ओ एम का पूरा नाम क्या है। तो पी आर ओ एम का पूरा नाम क्या है? इनके ऑप्शन है programmable read only memory, second है प्रोग्रेस रीड ओनली मेमोरी, और तीसरा है परमानेंट रीड ओनली मेमोरी, और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा आपका ए रहेगा, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। अब अगले क्वेश्चन की बात करें हम, पांचवा क्वेश्चन। तो जो पांचवा क्वेश्चन है आपका क्या लिखा है, बी आई ओ एस का पूरा नाम क्या है। तो बी आई ओ एस का पूरा नाम क्या हो सकता है? इनके ऑप्शन है virtual input output system, basic input output system, batch input output system, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका सेकंड। तो बी आई ओ एस का पूरा नाम होगा बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम।
तो इस तरीके से आपके ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हुए। अब हम खंड बा की बात करें तो खंड बा में आपके अब यहाँ पे तेरह प्रश्न दिए हैं। तेरह में से कोई दस प्रश्नों के उत्तर देना है आपको और इनकी जो शब्द सीमा है वो सौ से एक सौ पचास तक की है और प्रत्येक प्रश्न के लिए पांच अंक डिवाइड है। अब हम देखेंगे कितने क्वेश्चन है, तो तेरह है, तेरह में से आपको दस करना है। पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं इसमें हम, कंप्यूटर सहायक अनुदेशन का अर्थ बताइए। इसमें आप कंप्यूटर के अनुदेशन का अर्थ बताइए कि क्या होते हैं। फिर सेकंड क्वेश्चन है, मतलब सातवां, कंप्यूटर के इनपुट डिवाइस क्या है। जितने भी इसमें कंप्यूटर के इनपुट डिवाइस हैं, जैसे कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, स्कैनर हो गया, लाइट पेन, जॉयस्टिक, इनके बारे में आप पूरा लिखिए, इनके सामने इसकी आप पिक्चर्स बनाइए। तो ये हो गए आपके कंप्यूटर के इनपुट डिवाइस क्या है। फिर दिया इसमें हार्डवेयर क्या है, what is the hardware किसे कहते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, आकार के आधार पर कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं। 2019 में आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया था कि क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर, तो इसमें आपने बताया था कि क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर यानी कि दो टाइप्स के होते हैं, based on size and based on working. तो बेस्ड ऑन साइज के आधार पर ये चार होते हैं। कंप्यूटर कितने होते हैं, चार होते हैं। पहला होता है micro computer, mini computer, mainframe computer और सुपर कंप्यूटर। इनके बारे में आपको लिखना है, प्लस इनके साथ इनकी पिक्चर्स भी आपको बनानी है। और बेस्ड ऑन वर्किंग के आधार पर थ्री होते हैं, analogue, digital and hybrid. BIOS को समझाइए, यानी कि बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम क्या है, इनको एक्सप्लेन करिए। अगला क्वेश्चन है CUI and GUI को समझाइए। अगला है मल्टीमीडिया क्या है। मल्टीमीडिया भी बहुत बार एग्जाम में आया है, तो मल्टीमीडिया एग्जाम में हर बार पूछता ही है कि मल्टीमीडिया किसे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रकार बताइए, ऑपरेटिंग सिस्टम के कितने टाइप्स होते हैं, इसको आपको लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है शिक्षा के क्षेत्र में एमएस एक्सेल की क्या भूमिका है। इसमें एमएस एक्सेल में आप पूरा एमएस एक्सेल के बारे में लिखना, उसके सामने एमएस एक्सेल की जो पिक्चर्स है, रो एवं कॉलम कितनी होती है, उन सब के बारे में आप इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। साथ ही साथ इनके जो टूल्स बार हैं उनको भी आप इसमें लिख सकते हैं फ्रेंड्स। तकनीकी का अर्थ एवं परिभाषा दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है शिक्षा के क्षेत्र में सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी की क्या भूमिका है। अगला क्वेश्चन है सुपर कंप्यूटर की क्या उपयोगिता है, इसमें सुपर कंप्यूटर की यूटिलिटीज बतानी है। फिर नेक्स्ट है कंप्यूटर की संरचना क्या है, इसमें आप कंप्यूटर का पूरा स्ट्रक्चर बताइए, कंप्यूटर का डायग्राम बताइए, उनके बारे में उनको एक एक करके उसको एक्सप्लेन कर दीजिएगा। तो ये तो हो गए आपके कितने क्वेश्चन, आपके ये तेरह क्वेश्चन है, तेरह में से कोई दस क्वेश्चन करना है आपको, जो आपको इसमें से बहुत अच्छे से बन सकते हैं।
अब हम बात करेंगे आप बड़े क्वेश्चन के, यानी कि खंड सा की दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की बात करेंगे। इसमें नोट दिया है कि चार प्रश्न दिए हैं, चार में से कोई दो क्वेश्चन करना आपको, दस नंबर है एक क्वेश्चन पर, शब्द सीमा है चार सौ से पाँच सौ शब्द की। इसमें पहला क्वेश्चन है, इसमें हम देखते हैं प्राइमरी मेमोरी क्या है, रोम के प्रकारों को समझाइए। तो आप पूरी मेमोरी को एक्सप्लेन करिएगा, उसके बाद जो इसमें पूछा है उसको लिखिए, क्योंकि ये दस नंबर का है तो आपको पूरा मेमोरी का पूरा डायग्राम बनाना पड़ेगा कि मेमोरी क्या होती है, कितने टाइप्स की होती हैं, उनके अंतर्गत भी उनके उप टाइप्स भी होते हैं, उनको एक एक करके एक्सप्लेन करिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट विंडो से आप क्या समझते हैं, इसकी क्या विशेषता है। इसमें पूरा माइक्रोसॉफ्ट एमएस विंडो का चित्र बनाना है और चित्र बनाने के बाद इसमें जो टाइटल बार है, standard tool bar, menu bar, formatting tool bar, drawing tool bar, इनको एक एक करके आपको एक्सप्लेन करना होगा। अगला क्वेश्चन है, वेबसाइट क्या है, इसका अर्थ एवं महत्व क्या है, शिक्षा के क्षेत्र में इसका विस्तार समझाइए। यानी कि आपको वेबसाइट के बारे में बताना है, इसकी क्या एडवांटेज है, डिसएडवांटेज है, एजुकेशन फील्ड में क्या इसकी यूटिलिटीज है, इनके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ICT क्या है और इसकी मीनिंग बताइए, डेफिनेशन बताइए। तो फ्रेंड्स ये तो हो गए आपके लॉन्ग क्वेश्चन में से, यानी कि दीर्घ उत्तरीय जो प्रश्न है चार, चार में से जो भी आपसे बहुत अच्छे से बन रहे हैं दो क्वेश्चन अटेंड कर लीजिएगा, और साथ ही साथ आप जो भी क्वेश्चन के आंसर लिखते हैं तो उनको डायग्राम से भी एक्सप्लेन करना है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको ये हमारी वीडियो, और मैं अगली वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर आऊंगी cc-3 का जो paper रहेगा आपका समावेशी शिक्षा का, उसका paper आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो ये paper मैं आप लोगों को कल भेजूंगी। तो आज की वीडियो में इतना ही है फ्रेंड्स, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक जितना ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंडों तक ये वीडियो शेयर करिए, साथ ही साथ like, comment, share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलिएगा friends.
For watching, like and subscribe this video. Thank you friends.